नमस्कार, आप देख रहे हैं अलौकिक भारत न्यूज नेटवर्क, आपके साथ मैं हूँ नेहा कुरवालिया। आज हम एक बार फिर चर्चा करेंगे अपने पैर पसारते कोरोना की। अफवाहें बहुत ज्यादा उड़ाई जा रही हैं, इस तरह की अफवाहें सामने आ रही हैं कि जो नया स्ट्रेन इस वक्त इंडिया में आया है वो पहले से भी ज्यादा खतरनाक है। लहर पर लहर की बातें तो हम करते आए हैं, लेकिन इस बार हम बात करेंगे स्ट्रेन की। इसी पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जाने माने मेडिकल एक्सपर्ट डॉक्टर राय इस वक्त मौजूद हैं। डॉक्टर डी आर राय हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। डॉक्टर राय, हम रोज चाहे न्यूज़ चैनल देखें चाहे अखबार देखें, एक खबर हम जो प्रोमिनेंटली देख रहे हैं और हम भी कवर कर रहे हैं, जहां अफवाहें ये बहुत ज्यादा उड़ाई जा रही हैं कि किसी भी तरह का इम्यूनिटी लेवल आपका हो, ये जो नया स्ट्रेन है उस पर भी काम नहीं करता।
नेहा जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा। ये इस वक्त हमारे लिए सबके लिए चिंता का विषय है, क्योंकि जो डबल म्यूटेशन का जो वायरस का हुआ है और ख़ास तौर से इंग्लैंड के अंदर, ब्राज़ील के अंदर, अमेरिका के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर, तो इसकी इन्फेक्टिविटी भी बहुत बढ़ गई है, इसकी स्प्रेडिंग पावर बहुत बढ़ गई है। और जो सबसे ख़तरनाक बात हमारे लिए आ रही है वो ये आ रही है कि स्प्रेड बड़ा फास्ट हो रहा है और ये जो डायग्नोस्टिक किट हमारे बने हुए हैं उनको भी ये धोखा दे रहा है, यानी कि आप उसको इमीडिएटली उसको डायग्नोस नहीं कर पा रहे। ये सबसे बड़ी समस्या की बात है। और अभी तक हम ये कहते थे कि इसकी जो फर्टिलिटी रेट थी वो भी पहले वाले से कुछ ज़्यादा है, इन्फेक्शन तो ज़्यादा है ही और स्प्रेडिंग भी इसकी पावर बहुत ज़्यादा है। तो सबसे बड़ी बात ये आ जाती है कि अगर हम इसके लिए सचेत नहीं रहे तो आने वाला वक्त हमारे लिए बड़ा ख़राब होगा। और जनता को, सरकार अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है, हम डॉक्टर समाज कर रहे हैं कि हमको इससे बचना है। और जो आज सबसे बड़ी चीज़ मैं आपके माध्यम से ज़रूर कहना चाहूँगा, लोगों को ये लगा कि हमको वैक्सीन मिल गया, अब तो हमें कोई चिंता की बात है नहीं। मैं आप लोगों को बता दूं, vaccine is not the treatment, ये इलाज नहीं है, ये आपको सिर्फ उस बीमारी से प्रिवेंट करेगा, आपको रोकेगा। लेकिन अगर आप बीमार हो गए तो फिर आपके लिए मुश्किल वाली बात होगी।
सर, ऐसी बातें सामने आ रही हैं, पचपन छप्पन हजार केसेस एक दिन में सामने आ रहे हैं, इस कदर कोरोना अपने पैर फसार पसार रहा है। लेकिन एक बार फिर जो स्थिति महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के आसपास के स्टेट्स में बनी हुई है, उसको देखते हुए आप क्या कहना चाहेंगे?
नेहा जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा। मैं आपको छोटा सा पीछे बैकग्राउंड पे जाता हूँ। एक मार्च को, एक मार्च को हिंदुस्तान के अंदर दस हज़ार केस थे और एक मार्च के बाद दस मार्च को वही केस की संख्या बाईस हज़ार समथिंग हो गई और बाईस के बाद बीस मार्च को वही संख्या बयालीस हज़ार हो गई। बीस मार्च के बाद आज पच्चीस हज़ार को हमारे फिफ्टी नाइन थाउजेंड केसेस आज रिपोर्ट हुए हैं। अब आप देखिए इसकी स्प्रेडिंग पावर कितनी बढ़ गई है। अगर इसको नहीं रोका गया तो बहुत मुश्किल होगी। और रहा सवाल महाराष्ट्र की जो आप बात कर रही हैं, महाराष्ट्र के अंदर अगर साठ हज़ार केस यहाँ पर हो रहे हैं तो थर्टी थाउजेंड से ज़्यादा केस सिर्फ महाराष्ट्र में हो रहे हैं। तो यानी कि पूरा देश एक तरफ, उसके आधे केसेस आपके महाराष्ट्र में हो रहे हैं। और सबसे बड़ा कारण है उसका वही है कि लोगों ने बड़ी लापरवाही बरतनी चालू कर दी, सबने अपना आ, सोचने लगे कि मास्क हटा दिया, सब कुछ हटा दिया। और देखिए बॉम्बे के लिए, मुंबई के लिए मैं ख़ास तौर से कहना चाहूँगा कि जिस वक्त एक साल तक लॉकडाउन रहा, वहाँ की जो लाइफ लाइन ट्रेन कहलाती है उसको बंद कर दिया गया, लेकिन अचानक खोल दिया गया। तो कहते हैं कि 20 लाख कंप्यूटर कम्यूटर्स उसके ऊपर ट्रेवल करते थे, लॉकडाउन खुलने के बाद वो तीस हज़ार तीस लाख तक चले गए, 20 लाख से 30 लाख। आप बताइए,
सर एक रोजगार भी तो उनके लिए बड़ी समस्या है और वहां पर तो आपको पता ही है कि कम्यूट करने का जो साधन है वो ट्रेन मात्र है।
एक ही है, सिर्फ ट्रेन मात्र है, बिल्कुल निकलना पड़ा, वो भी मजबूरी है।
जी, यही वजह है सर लोगों को घर से बाहर निकलना पड़ा।
और कब तक आप उनको अंदर रखोगे, ये भी बहुत बड़ी समस्या है। तो ये सारी समस्या, अच्छा वहाँ पे कम्यूट करने की वजह से उनको डिस्टेंस खत्म हो गई, मास्क की चीज़ नहीं है। अब मैं एक चीज़ सरकार सरकार से भी ये पूछना चाहता हूँ कि आज हमारे देश के अंदर पांच राज्यों के अंदर इलेक्शन डिक्लेयर कर रखे हैं। हमारे नेता लोग रोल मॉडल्स होते हैं, बड़ी बड़ी रैलियां कर रहे हैं और रैलियों के अंदर मैं कहीं नहीं देखता हूं कि 70-80% लोग बिना मास्क के, बिना सोशल डिस्टेंसिंग के बिना
सर यही वजह है कि आप आए दिन पढ़ रहे होंगे, आए दिन देख रहे होंगे, सीएम्स हो या बड़े-बड़े जो है नौकरशाह हो, सब कोरोना पॉजिटिव निकल कर आ रहे हैं।
निकल आ रहे हैं।
बॉलीवुड स्टार्स की हम रोज के रोज नई खबर देख रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और अभी तो छोड़िए, थोड़े दिनों के बाद आपको और बढ़ते हुए नजर आएंगे। अब कल कल बंगाल के अंदर पोलिंग है, आसाम के अंदर पोलिंग है, और आज अभी सुबह की खबर है कि पंचायत के इलेक्शंस को नोटिफाई कर दिया है यूपी के अंदर। उसके बाद क्या हालत होगी हमारी, ये आप समझ सकते हैं। सरकार को खुद को सोचना चाहिए। एक तो ढील देना बहुत ही गलत है, और दूसरी बात जनता को सोचना चाहिए कि आप अपने आप को नहीं बचाएंगे तो आपको कोई नहीं बचा सकता।
सर गवर्नमेंट लेवल पर भी हमारी बात हुई थी तो लोगों का ये मानना है कि अब ये कोरोना हमारे जीवन का हिस्सा है, हमें इसके साथ जीना होगा। बहरहाल चलिए सर, अगर हम बात करें वैक्सीनेशन की, हर वैक्सीनेशन जब हम अपने बच्चों को भी लगवाते हैं तो कहा जाता है कि ये कोई फुल प्रूफ बचाव नहीं है, इससे भी आपको 60 से 70% जो है वो रोधक क्षमता मिलती है। तो सर ऐसे में इस वैक्सीन की बात करें, चाहे वो कोवैक्सीन हो चाहे कोविशील्ड हो, सर हमें कितनी सुरक्षित रख पाएगी कोरोना से?
नेहा जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा। मैं आपको छोटी सी बात बता दूं, अगर मुझे याद आ रहा है कि आप ही के चैनल के ऊपर मैं आज से तीन महीने पहले मैंने कहा था कि अब आपको कोरोना के साथ रहना जीना सीख लेना चाहिए। अगर आप सोचें कि कोरोना हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, वो नहीं होने वाला है। जिस प्रकार से फ्लू हर साल आता है, जिस प्रकार से टाइफाइड हर साल आते हैं, ये सारी बीमारियां आती हैं, अब आपको कोरोना को भुगतना पड़ेगा। तो लेकिन उसका इलाज सिर्फ परहेज है, परहेज है और मास्क की है। और दूसरे सवाल आपने कहा मेरे से कि वैक्सीनेशन का, वैक्सीनेशन के बारे में देखिए, कोविशील्ड एंड कोवैक्सीन के बारे में यह है कि 76 परसेंट एंड 80 परसेंट हमारी इम्यूनिटी आती है। लेकिन अगर वो हमने एक सेक्शन को अगर हमने इम्यून कर दिया, वैक्सीन दे दिया और मेजोरिटी हमारी पब्लिक की उसको हमने वैक्सीनेट नहीं किया तो हमारा कोई फ़ायदा नहीं है। हमारे देश की जनसंख्या 130 करोड़ की है। एक
सर, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, सॉरी मैं, लेकिन ये चीज़ आपसे ज़रूर जानना चाहूँगी। खबरें ऐसी भी आ रही हैं कि वैक्सीनेट अपने आप को करवाया उसके बाद भी पॉजिटिव हो गए, सर इन खबरों का क्या?
ये ये देखिए, पॉजिटिव भी हो गए और उसके बाद वो इन्फेक्ट भी हो गए, इन्फेक्शन वाले भी आए हैं। और मेरे कुछ डॉक्टर दोस्त हैं जिन्होंने अपनी फर्स्ट डोज ले ली और फर्स्ट डोज लेने के चार दिन के बाद वो पॉजिटिव हो गए। अब उसको अपने क्या नाम उसका इमरान खान को देख लीजिए, फर्स्ट डोज लेने के तीन दिन के बाद वो पॉजिटिव हो गया। तो ये तो अच्छा, वैक्सीन लगने के बाद तीन हफ्ते चार हफ्ते तक आपको इम्यूनिटी आने लगती है। सेकंड डोज हम चार हफ्ते के बाद इसीलिए देते हैं कि उसको ऊपर बूस्टर दे के आपको इम्यूनिटी के बढ़ा दी जाए। लेकिन अगर आप उस चार हफ्ते तीन हफ्ते के बीच में अगर आप इन्फेक्ट होते हैं, आप मत सोचिए कि आपको इन्फेक्शन नहीं होगा, हो सकता है। और हमने बार बार आपके माध्यम से कहा है कि कृपा करके वैक्सीन लगने के बाद मास्क को मत छोड़िएगा, सिर्फ आपको मास्क बचाएगी, सोशल डिस्टेंसिंग बचाएगी, हैंड हाइजीन बचाएगी।
सर, बूस्टर लगने के बाद भी हम माने कि जो परसेंटेज लेवल है वो 60 टू 70 ही रहता है या वो कुछ इंक्रीज होता है?
नहीं, वो 80 85 तक चला गया है। और उस देखिए बूस्टर लगाने का मकसद यही होता है। और दूसरी बात, अगर अगर देखिए हर्ड इम्यूनिटी के बारे में हम मेडिकल साइंस में कहा गया है कि अगर किसी देश के अंदर हर्ड इम्यूनिटी आ जाती है, हर्ड इम्यूनिटी का मतलब three fourth of the population has to be infected और वैक्सीनेटेड। तो थ्री फोर्थ का मतलब है 130 करोड़ में से 100 करोड़ जनता को आप इंजेक्शन लगाइए या वो बीमार हो। अगर 100 करोड़ हमारी जनता बीमार हो गई तो हम कहाँ पे जाएंगे, आप बताइए। तो उसका एक इलाज है जो कि हमने अपने मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से अपने सरकार को भी ये रिक्वेस्ट किया है कि अभी तक आपने एक अप्रैल से 45 साल के लोगों को बिना कोमॉर्बिड कंडीशन के इंजेक्शन दे रहे हैं। हमने तो सरकार से यहाँ तक कहा है कि आप 30 साल तक के 39, 35 ईयर वालों को भी आप वैक्सीन करना चालू कर दीजिए, क्योंकि अगर अगर हम एक करोड़ आदमी एक महीने के अंदर हम वैक्सीन करेंगे तब हम 100 दिन के अंदर, अभी 5 करोड़ तक हमने किए हैं, सिर्फ 100 यानी करीब करीब अढ़ाई तीन महीने के अंदर हम पूरी कंट्री को कर पाएंगे, तब तो हमें इम्यूनिटी मिल सकती है। लेकिन अगर हम इसी स्पीड से चलते रहें तो भगवान ही बचाएगा।
सर, अब वाले स्ट्रेन को की बात अगर हम करें, चाहे वो यूके स्ट्रेन हो चाहे वो अफ्रीका का स्ट्रेन हो, सर इनमें बच्चों की भी जो है इन्फेक्ट होने की बातें सामने आ रही है और जैसा कि वैक्सीन का अभी तक बच्चों के लिए कोई उपाय सामने नहीं आ पाया है, सर उसको लेकर क्या कहेंगे आप?
अभी तक जो हमारे पास डाटा आ रहा है बच्चों को इन्फेक्ट नहीं हुआ है, कुछ जगह पर बच्चों को इन्फेक्ट होना चालू हुआ है, लेकिन इसके ऊपर अभी हमारे पास पूरी स्टडी नहीं है। मैं इस माध्यम से कोई बात कहूँ तो ठीक नहीं रहेगा, लेकिन बच्चे हमारे अभी तक इम्यून है इस चीज़ से, हमें उससे ज़्यादा डरने की जरूरत नहीं है।
जी, तो बच्चों के लिए अभी इम्यूनिटी उनकी स्ट्रांग होती है, शायद यही वजह है कि बच्चे उससे बचे हुए हैं और वैक्सीनेशन की अभी शायद उनको दरकार ना हो।
बिल्कुल।
सर, एक मैसेज जो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक आम आदमी अभी सर लॉकडाउन को लेकर एक असमंजस की स्थिति जो है वो बनी हुई है। कहा जा रहा था कि होली के आसपास हो सकता है कि तीन चार दिन का लॉकडाउन इम्पोज कर दिया जाए, उसी के चलते जो होली पर देखते हैं आप कितने हुड़दंगी जो है सड़कों पर उतर आते हैं, उन लोगों से निजात पाने के लिए वहां से कहीं भी स्प्रेडिंग ना हो, उसके चलते लॉकडाउन की बात सामने आ रही है। सर, लगता है आपको कि इस टाइम पे लॉकडाउन की जरूरत है?
देखिए, lockdown is not the answer, ये कोई उसका जवाब नहीं है। लेकिन अगर हम खुद अपने आप को नहीं बचाना चाहते तो कोई हमको कौन बचाने आएगा? देखिए, अब सरकार ने अपनी तरफ से बैन कर दिया कि आप होली नहीं मनाएंगे, होली नहीं जलाएंगे, आप शब बारात के ऊपर आप कोई भीड़ इकट्ठी नहीं करेंगे, नवरात्रि को उसने मना कर दिया, सारी चीज़ें सरकार अपनी तरफ से मना कर रही है, लेकिन हम खुद मानने को तैयार नहीं है। अगर अब मेरे को जरूरत नहीं है घर से बाहर निकलने की, मैं काय को निकल रहा हूँ, क्यों घूम रहा हूँ, मेरा कसूर है। सरकार को आप बार-बार दोष नहीं दे सकते। मैं सरकार की पैरवी, पैरवी भी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं ये जरूर कहूँगा सरकार को सख्त से सख्त उपाय लेने चाहिए। कोई व्यक्ति अगर सड़क के ऊपर बिना मास्क के घूम रहा है, उसको उठा के दो तीन घंटे के लिए सड़क पे खड़ा कर दो, अगर जुर्माना नहीं करते लगा, लगा दो, ताकि उसको अपना काम भी रुक जाएगा और वहीं खड़ा रहेगा, उसको पता लग जाएगा कि भाई मैंने कितना बड़ा गुनाह किया है, आने वाले को भी एक लेसन मिल जाएगा। लेकिन जब जैसे कई लोगों, कई शहरों के अंदर कई ये किसी ने दो सौ रुपये का फाइन रखा है, किसी ने पाँच सौ का रखा है, कुछ लोग तो बड़े प्यार से दो सौ रुपये ले भाई, ऐसे करके चले जाते हैं। वो इलाज नहीं है। मैं ये कहूँगा कि वो खुद अपनी जान से खेल रहे हैं, जो बहुत ही गलत बात है।
सर, साथ ही हम वैक्सीन को लेकर, एक वैक्सीन को लेकर जो कंफ्यूजन है वो अभी तक कुछ लोगों को छोड़कर ये कंफ्यूजन बरकरार है, वैक्सीन लगवाएं या ना लगवाएं, क्योंकि जिस तरह की खबरें सामने आई थी उसको लेकर लोग खासे डरे हुए हैं, उस पर क्या कहेंगे सर?
देखिए, दुख भरे दिन बीते रे भैया, अब वैक्सीन आए हो रे। मैंने पहले भी कहा और आज फिर कह रहा हूँ, हमें इस पेंडेमिक के अंदर अगर हमें कोई चीज़ बचा सकती थी तो एक तो हमारी मास्क है और प्रोटेक्शन दे सकता है तो वो सिर्फ वैक्सीन है। और वैक्सीन के लिए मैं हर एक से कह रहा हूँ, कृपा करके गूगल के ऊपर पढ़ना छोड़ दीजिए। जो भी सेंटर पे आप जा रहे हैं, जो वैक्सीन आपको सरकार या प्राइवेट हॉस्पिटल लगा रहा है, खुश होके लगवा लीजिए, अपने परिवार को भी लगवा लीजिए और अपनी, अपने जो आपको डेट दी जाती है उस पर लगाइए। परहेज मत कीजिए। अगर आपको कोई प्रोटेक्शन देगा, इम्यूनिटी देगा तो वो सिर्फ वैक्सीन देगा और प्रोटेक्ट करेगा तो आपकी मास्क करेगी।
तो जैसा कि डॉक्टर राय से हमारी पहले भी बात होती रही है, उनका कहना था कि कोरोना के साथ हमें जीना तो पड़ेगा, लेकिन एकमात्र जो उपाय हमारे हाथों में है वो है मास्क का इस्तेमाल, अपने हाथों को बार-बार धोना और एक सोशल डिस्टेंसिंग। उसी बात को आज भी दोहरा रहे हैं। स्ट्रेन चाहे कितने आ जाएं, कितनी तरह की बातें सामने हो रही हों कि आपकी डबल इम्यूनिटी भी आपको इस बार नहीं बचा पाएगी इस स्ट्रेन से, लेकिन जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया, खुद मेडिकल एक्सपर्ट हैं, उनसे आपने सुना, उनका कहना है कि मास्क लगाना बिल्कुल ना भूलें और जो तीन कारगर उपाय बार-बार गवर्नमेंट भी आपको समझा रही है उनको फॉलो करें तो कोरोना से बचाव बिल्कुल मुमकिन है। इसी के साथ अभी फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए ABNN।